हरियाणा में कांग्रेस की सरकार बनेगी। इस्लामनगर और हिमशिखा कॉलोनी में आयोजित जनसभा में बोले कालका विधायक प्रदीप चौधरी। कालका हलके से विधायक प्रदीप चौधरी के नेतृत्व में इस्लामनगर और हिमशिखा कॉलोनी सहित रायतन क्षेत्र के अन्य गांवों में जनसभा का आयोजन किया गया था। बुधवार को कालका विधायक प्रदीप चौधरी ने जनसभा में लोगों को कहा कि आने वाला समय कांग्रेस पार्टी का है और हरियाणा में कांग्रेस की सरकार बनने जा रही है, जबकि कालका हलके में कांग्रेस पार्टी का शोर है। इस दौरान हिमशिखा गांव की जनसभा में बीजेपी नेता पप्पू, मनीष, भूपेंद्र एवं जेजेपी नेता काला, अर्जुन, मोहित और उनके साथियों ने कांग्रेस पार्टी की विचारधारा एवं नीतियों से प्रभावित होकर अपने साथियों संग कांग्रेस की सदस्यता ग्रहण की। इस मौके पर कालका विधायक प्रदीप चौधरी ने कहा कि पार्टी में आए सभी नए साथियों का स्वागत है और उन्होंने कहा कि उनके आने से पार्टी को और ज़्यादा ज़्यादा मजबूती मिली है। उन्होंने कहा कि समाज के हर वर्ग का मिलता समर्थन देखकर मुझे आशा ही नहीं, विश्वास हो गया है कि कांग्रेस 8 अक्टूबर को हरियाणा में सरकार बनाने जा रही है।